Hi everyone, Ind as 115 में एक छोटा सा ammendment है, that is licences of intellectual property. ये ammendment से रिलेटेड तीन चार क्वेश्चन भी है, तो वो सारे क्वेश्चन भी अभी हम डिस्कस कर लेंगे। तो पहले हम समझते हैं कि Licences of Intellectual Property इसमें क्या बेसिकली हम समझेंगे। तो जैसे कि हमने समझा था स्टेप फाइव मॉडल में हमने देखा था कि कितने बार कंट्रोल जो है वो ट्रांसफ़र होता है over a period of time और कितने बार कंट्रोल ट्रांसफ़र होता है at a point in time. तो उसी से रिलेटेड कंसेप्ट है कि जब कभी भी आप इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को लाइसेंस पे दोगे तो आपको ये अभी ammendment जो है ये आपको गाइड करेगा कि कब आपको समझना है कि आपने जो लाइसेंस दिया है, यानी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी में आप पेटेंट समझ लीजिए, कॉपीराइट समझ लीजिए, सॉफ्टवेयर समझ लीजिए, है ना। यहाँ पर आप देख सकते हैं franchises, patent, trademark, copyrights, technology, media, किसी भी टाइप का आप लाइसेंस अगर दे रहे हो, ये सब सारे लाइसेंसेस के एग्जाम्पल हो गए। यानी किसी भी प्रकार का आपने इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट का यानी आईपीआर का अगर आपने लाइसेंसेस दिया है, है ना, लाइसेंसेस बेचे हैं हमने, मान लीजिए हम दो साल के लिए लाइसेंसेस इशू करते हैं, फाइव इयर्स के लिए लाइसेंस इशू करते हैं, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट का डेट से पेटेंट वगैरह का हम देते हैं ना। तो यहाँ पर ऐसे सिचुएशन में अगर मैं मान लो एंटिटी हूँ, आप कस्टमर हो, मैं मान लो आपको, अ, लाइसेंस दे रहा हूँ, पेटेंट दे रहा हूँ, मैं आपको पेटेंट यानी लाइसेंस प्रोवाइड कर रहा हूँ फाइव ईयर्स के लिए, मैं किसी भी प्रकार का आपको लाइसेंस दे सकता हूँ। तो यहाँ पर अगर मान लीजिए मैं आपको सॉफ्टवेयर ही दे रहा हूँ, सॉफ्टवेयर का लाइसेंस दे रहा हूँ मैं आपको कि आप दो साल तक यूज़ कर सकते हो। और या फिर हम एडवर्टीजिंग, एडवर्टाइजमेंट वगैरह का भी हम देखते हैं, जैसे कि मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल, अ, विराट कोहली ने एक, अ, कस्टमर को लाइसेंस दे दिया कि वो अपने प्रोडक्ट में विराट कोहली का चित्र वगैरह लगा सकता है। तो यहाँ पर ये भी क्या हो गया, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट हो गया यहाँ पर, है ना। तो किसी भी टाइप का, या फिर अगर आप देखोगे यहाँ पर एक एग्जांपल है, अ, यहाँ पर पोगो का एक एग्जांपल है कि पोगो ने जो छोटा भीम बोल के एक आता है ना, छोटा भीम बोल के एक सीरियल आता है, टेलीविजन शो आता है, तो उससे रिलेटेड जो छोटा भीम का जो टॉयस वगैरह में उसका पिक्चर वगैरह लगाया जाता है, तो उससे रिलेटेड राइट वगैरह दे दिया जाता है, लाइसेंस दे दिया जाता है। तो किसी भी प्रकार का लाइसेंस जो दिया जाता है वो सारे लाइसेंस का, अ, कैसे हम क्या मानेंगे कि कंट्रोल जो है वो क्या ट्रांसफर हो रहा है over a period of time या फिर कंट्रोल ट्रांसफर हो रहा है at a point in time, हमें ये यहाँ पर समझना है। बाकी सारा सेम वैसे ही रहेगा जो हमने पढ़ा था, step one, step two, step three, step four, सारा चीज़ वैसे ही रहेगा। बस यहाँ पर हमें बस ये समझना है कि अगर हम कभी भी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट का लाइसेंस इशू करेंगे तो हम वहाँ पर कैसे पता करेंगे कि कंट्रोल जो है वो ट्रांसफर हो रहा है over a period of time या फिर कंट्रोल ट्रांसफर हो रहा है at a point in time. हम कब मानेंगे, ये दो में से हम कैसे जजमेंट करेंगे। तो इसके लिए आपको स्टैंडर्ड गाइड करेगा, ध्यान से सुनिएगा कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। जैसे मैं एग्जांपल लेता हूँ आपके साथ, जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल, अ, विराट कोहली ने, विराट कोहली ने, अ, क्या किया कि उसने किसी कस्टमर को कहा कि तू मेरा जो इमेज वगैरह ये सब सारा चीज़ें तू यूज़ कर सकता है, तीन साल तक कोई प्रॉब्लम नहीं है।
तो यहाँ पर कस्टमर ने कहा चलो ठीक है, कस्टमर उसके लिए पेमेंट करेगा, वो यहाँ पर लाइसेंस दे रहा विराट कोहली अपना, है ना। तो यहाँ पर कस्टमर क्या करेगा, तीन साल तक वो उसका बेनिफिट ले सकते हैं, यानी वो अपने प्रोडक्ट वगैरह में विराट कोहली का इमेज वगैरह सब कुछ लगा के वो बेचेगा यहाँ पर। अब मेरी बात समझिए, क्या कस्टमर यहाँ पर, कस्टमर का बताइए, अगर मान लीजिए आगे जाके तीन साल में आगे जाके अगर विराट कोहली का परफॉर्मेंस वगैरह खराब होता है, अगर उसका परफॉर्मेंस में अप एंड डाउन आता है, तो इससे क्या कस्टमर इफेक्ट होगा या नहीं होगा? अगर विराट कोहली सेंचुरी पे सेंचुरी लगाएगा तो कस्टमर का फायदा होगा, उसे उसका पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ेगा उसके रेवेन्यू में, है ना। और वही अगर विराट कोहली मान लीजिए आउट खराब परफॉर्म करेगा, अच्छा परफॉर्म नहीं करेगा, तो उसका उससे नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा। यानी क्या over a period of three years, अगर मान लीजिए कस्टमर ने थ्री इयर्स तक का कॉन्ट्रैक्ट किया विराट कोहली के साथ कि वो उसका सारा जो भी राइट उसने ले लिया कि वो यूज़ करेगा, उसका जो भी नाम वगैरह सारा चीज़ यूज़ करेगा, तो यहाँ पर बताइए वो जो कस्टमर है वो कस्टमर को क्या इम्पैक्ट पड़ने वाला विराट कोहली के परफॉर्मेंस है? ऑब्वियस सी बात है विराट कोहली की परफॉर्मेंस है उससे इम्पैक्ट पड़ेगा, क्योंकि जो उसका कैरेक्टरिस्टिक्स, विराट कोहली का जो फीचर है, विराट कोहली का जो कैरेक्टरिस्टिक्स है, जैसे जैसे वो बदलेगा वैसे वैसे कस्टमर का प्रॉफिट भी बदलेगा यहाँ पर। तो यहाँ पर ये माना जाएगा कि विराट कोहली जो है ना, वो परफॉर्मेंस, विराट कोहली का जो परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन है यहाँ पर, वो आज का नहीं कि आज उसने राइट दे दिया, विराट कोहली का यहाँ पर परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन तीन साल का है। अगर तीन साल के लिए, अगर मान लीजिए मैं विराट कोहली हूँ, आप कस्टमर हो, मैंने आपको थ्री इयर्स के लिए, मैंने आपको थ्री इयर्स के लिए राइट अगर दे दिया, तो यहाँ पर ऐसा नहीं कि मेरा आज ही जिम्मेदारी खत्म होता, नहीं, क्योंकि कस्टमर मेरे से तीन साल तक एक्सपेक्ट करेगा, है ना। कस्टमर मेरे से तीन साल तक परफॉर्मेंस का एक्सपेक्ट करेगा, उसने तीन साल का मेरे से कॉन्ट्रैक्ट किया है तो, तो यहाँ पर तीन साल तक मेरी बैटिंग वगैरह सब कुछ मेरी अच्छी होगी, तो डेट मीन्स उससे कस्टमर को फायदा होगा। तो यहाँ पर मैं मानूंगा कि मेरा जो परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन है वो आज at a point in time satisfy नहीं हो रहा है, मेरा परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई होगा over a period of time, यानी over a period of three years मुझे परफॉर्मेंस करना है, है ना, मुझे आउट परफॉर्म करना है, मुझे अच्छा बैटिंग करना है, मुझे नाम कमाना है, मेरा कैरेक्टरिस्टिक्स अच्छा होना पड़ेगा, तब जाके मेरा कस्टमर को फायदा मिलेगा, है ना। तो यानी डेट मीन्स मेरा परफॉर्मेंस जितना अच्छा होगा कस्टमर को उतना फायदा मिलेगा, मेरा परफॉर्मेंस खराब होगा तो कस्टमर को उतना नुकसान होगा। तो ये एक मैंने एग्जांपल लिया जहां पर मैंने कहा कि जब विराट कोहली किसी को थ्री इयर्स का लाइसेंस देगा, जहां पर वो उसका इमेज वगैरह यूज करेगा, तो यहाँ पर विराट कोहली का परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन जो है वो सेटिस्फाई होगा over a period of time, क्योंकि उसको परफॉर्मेंस देना है पूरे तीन साल तक, कस्टमर एक्सपेक्ट कर रहा है कि वो तीन साल तक परफॉर्मेंस देगा। ये एक एग्जाम्पल हमने लिया। अब दूसरा एग्जाम्पल हम लेते हैं सचिन तेंदुलकर का। अब मेरी बात सुनिए, क्या सचिन तेंदुलकर अब क्रिकेट खेलते हैं? नहीं खेलते। सचिन तेंदुलकर सचिन तेंदुलकर ने क्रिकेट खेलना छोड़ दिया है ना, अब वो क्रिकेट नहीं खेलता। अब मान लीजिए मैं सचिन तेंदुलकर हूँ, आप कस्टमर हो, मैंने आपको अधिकार दिया कि आप अपने जो भी प्रोडक्ट है उसमें आप मेरा इमेज वगैरह सब कुछ आप लगा सकते हो, मेरा नाम वगैरह यूज़ कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं। तो यहाँ पर मैं सचिन तेंदुलकर हूँ, मैंने आपको राइट दिया, तो यहाँ पर भी मैंने अगर कोई इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट का मैंने आपको लाइसेंस दिया यहाँ पर, है ना, मैंने आपको लाइसेंस दिया है, तो ऐसे सिचुएशन में अब ये बताइए आप कस्टमर हो, क्या आप कस्टमर आप एक्सपेक्ट करो कि सचिन तेंदुलकर आने वाले तीन साल में अच्छा परफॉर्म करेगा और आपको उससे ज़्यादा बेनिफिट होगा? नहीं, क्योंकि सचिन तेंदुलकर तो ऑलरेडी घर में बैठा हुआ है, उसने तो अभी क्रिकेट खेलना छोड़ दिया। तो डेट मीन्स अब आगे जाके थ्री इयर्स का आपको कॉन्ट्रैक्ट दिया गया, थ्री इयर्स का आपको कॉन्ट्रैक्ट दिया गया, मतलब मैं सचिन तेंदुलकर हूँ, आप कस्टमर हो, अब आने वाले थ्री इयर्स में मेरा कोई परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन नहीं होना ही कस्टमर मेरे से एक्सपेक्ट कर रहा है कि सचिन तेंदुलकर कुछ परफॉर्म करेगा तो उससे उसका फीचर बदले और कस्टमर का ज़्यादा फायदा होगा, ऐसा कुछ नहीं, क्योंकि सचिन तेंदुलकर ने क्रिकेट खेलना छोड़ दिया, तो अब उसके परफॉर्मेंस पे डिपेंडेंट नहीं है यहाँ पर। और एग्जाम्पल है तो मान लीजिए कपिल देव का, तो उसने भी क्रिकेट खेलना छोड़ दिया। ऐसे सिचुएशन में, ऐसे सिचुएशन में मानेंगे कि सचिन तेंदुलकर ने जैसे ही थ्री इयर्स का राइट दे दिया ना, माना जाएगा सचिन तेंदुलकर ने अपना परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई कर दिया, क्योंकि आगे जाके सचिन तेंदुलकर पे कस्टमर डिपेंडेंट नहीं है। कस्टमर ये उम्मीद नहीं लगा के रखा सचिन तेंदुलकर से कि वो जाएगा क्रिकेट खेलेगा और नाम कमाएगा जिससे कस्टमर को फायदा मिलेगा, तो ऐसा नहीं है। तो इसलिए आपको चेक करना होगा। अल्टीमेटली दो ही सिनेरियो आ सकता है आपका, दो सिनेरियो आ सकता है, वो दो सिनेरियो आपको चेक करना। एक सिनेरियो ऐसा आता है जहां पर आपको दिखता है कि कस्टमर उम्मीद लगा के बैठा है कि एंटिटी अच्छा परफॉर्म करेगा अपना, है ना, और जैसे जैसे एंटिटी अपना परफॉर्मेंस अच्छा करेगा वैसे वैसे कस्टमर अफेक्टेड होगा। अच्छा परफॉर्म करेगा कस्टमर का फायदा होगा, खराब परफॉर्म करेगा कस्टमर का नुकसान होगा। एक ये हो गया जहां पर हम मानते हैं कि over a period of time यहां पर परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई करना होता है क्योंकि कस्टमर उम्मीद लगा के बैठा हुआ है। और वही दूसरा मैंने लिया था जहां पर कस्टमर को कोई उम्मीद नहीं है, यानी ये सारे ओल्ड प्रोडक्ट कह सकते हो जहां पर ओल्ड इमेज वगैरह है ना, जैसे पुराना हो गया, जैसे मूवी का मैंने सॉन्ग्स आपको दे दिया पुराना, दो बीस साल पुराना सॉन्ग्स मैंने आपको दे दिया, राइट दे दिया कि आप गाना बजाइए, टीवी वूवी में दिखाइए, सब कुछ करिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो वहां पर कस्टमर को कोई उम्मीद नहीं है कि आगे उसका फीचर कुछ बदलने वाला है, ऐसा कुछ भी नहीं होगा, है ना। तो इसीलिए दो सिचुएशन है, एक विराट कोहली का दिमाग में रखेगा और दूसरा सचिन तेंदुलकर का दिमाग में रखेगा। विराट कोहली के केस में क्या माना जाएगा, उसे परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई करना over a period of time, क्योंकि कस्टमर उम्मीद लगा के रखा हुआ है। पर सचिन तेंदुलकर ने तो हालांकि छोड़ ही दिया, तो यहाँ पर सचिन तेंदुलकर के केस में ये माना जाएगा परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन तब सेटिस्फाई हो जाएगा जब सचिन तेंदुलकर ने उसे राइट दे दिया, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट उसने दे दिया यहाँ पर, है ना। यहाँ पर जो भी उसने कॉपीराइट वगैरह जो भी उसने दे दिया कि आप यूज करिए, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। तो ऐसा सिचुएशन में मानेंगे कि आगे तो कोई परफॉर्मेंस करना नहीं अब सचिन तेंदुलकर को, तो मानेंगे कि हाँ यहाँ पर परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाइड होता है at a point in time. तो ये दो तरीका आपको समझना। अब इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है फिर आराम से हम संभाल लेंगे, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अब हम क्या करेंगे, एक एग्जाम्पल है, ये एग्जाम्पल मैं आपको समझा देता हूँ, बस बात खत्म, एंड फिर आगे हम इलस्ट्रेशन पे आ जाएंगे। यहाँ पर देखिए पोगो हैज क्रिएटेड, पोगो एक चैनल है, है ना, उसने क्रिएट किया एक popular television show that is Chhota Bheem. Pogo grant से 3 ईयर लाइसेंस, पोगो ने क्या किया, 3 इयर्स का लाइसेंस दिया toy manufacturer for use of the character Chhota Bheem, यानी टॉय मैन्युफैक्चरर जो वो छोटा भीम का कैरेक्टर यूज करेगा यहाँ पर on its toy. As per the contract, Pogo Limited will continue to produce the show, popularize the character, carry out marketing activities. तो यहाँ पर देखिए कॉन्ट्रैक्ट में जो कस्टमर है उसने कह दिया कि आप अपने शो को और पॉपुलराइज करिए, आप शो प्रोड्यूस करते रहिए, आप अच्छा अच्छा काम करते रहिए, उससे क्या होगा, कस्टमर को फायदा मिलेगा। आगे toy manufacturer produces and sells Chhota Bheem toys. In this case the license, the license provides access to Pogo's intellectual property. Pogo will undertake activities that significantly affect the IP यानी intellectual property by production and marketing of the show, development of the characters. Toy manufacturer is directly exposed, ये वाला हाईलाइट करेंगे, toy manufacturer is directly exposed to any positive or negative effects by Pogo's activities, that is how the show is received by kids and their parents. यानी ऑब्वियस सी बात है, अगर पोगो का जो छोटा भीम पॉपुलर होगा, बच्चे लोग पसंद करेंगे तो ज़्यादा टॉयज खरीदेंगे ना, अगर बच्चे लोग पसंद नहीं करेंगे तो फिर कहाँ खरीदेंगे फिर, है ना। तो यहाँ पर आपको देखना है, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, मेरा एक भांजा ही है एंड मेरा भांजा वो भी यहाँ पर है, छोटा भीम ये सब कुछ कुछ जो रहता है ना वो देख के खुश हो जाता है, मुझे यही चाहिए, मुझे ये चाहिए। तो यहाँ पर ये सब कैरेक्टर जो होता है ना, ये सब कैरेक्टर के चलते बहुत पैसा कमाया जाता है। तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर जो कस्टमर है जो 3 इयर्स का लाइसेंस ले रहा है, तो वहाँ पर वो उम्मीद लगा के रखा हुआ, उसने पोगो से बात भी कर रखा कि आप अपने शो को पॉपुलराइज करिए, आपका शो जितना ज़्यादा ऊपर जाएगा उतना ज़्यादा उनका टॉय पे सेल बढ़ेगा, है ना, छोटा भीम का, और उतना ज़्यादा कमाई होगा। तो यहाँ पर आप मुझे बताइए, क्या यहाँ पर पोगो ने लाइसेंस दे दिया तो क्या पोगो का जिम्मेदारी खत्म होता है यहाँ पर? नहीं। आज अगर पोगो ने कस्टमर को लाइसेंस दे दिया तो पोगो का जिम्मेदारी यहाँ खत्म नहीं होता है। पोगो चैनल का उसने 3 इयर्स तक छोटा भीम को पॉपुलराइज करना है, 3 इयर्स तक उसका क्या करना है, उसे परफॉर्मेंस करना है, उसका परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन 3 इयर्स तक का है कि वो लगातार अच्छा काम करे, वो लगातार अच्छा काम करेगा तो कस्टमर को फायदा मिलेगा। तो यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट इस टाइप का हो रहा है जहां पर कस्टमर उम्मीद लगा के रखा कि पोगो जो है वो लगातार 3 साल तक अच्छा काम करेगा। तो इसलिए यहां पर माना जाएगा कि परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन जो सेटिस्फाइड होगा वो over a period of time होगा, ना कि एट ए पॉइंट इन, ना कि at a point in time होगा, वो होगा over a period of time. तो इसलिए हम यहाँ पर क्या मानेंगे कि यहाँ पर पोगो जो है वो रेवेन्यू रिकॉग्नाइज करेगा over a period of time, क्योंकि ऑब्वियसली बात है यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट ही इस तरीका का होगा जहां पर कस्टमर अगर बाद में आपने अच्छा परफॉर्म नहीं किया तो कस्टमर आपको पैसा देने वाला नहीं है, क्योंकि ये वन टाइम नहीं है, ये आपको ओवर ए पीरियड ऑफ जो भी आपका कॉन्ट्रैक्ट है आपको पोगो को उससे पॉपुलराइज करना है, पोगो को बेनिफिट देते रहना। मतलब पोगो का जो चैनल, सॉरी पोगो का जो छोटा भीम जो शो है वो जितना पॉपुलर होगा उतना कस्टमर का फायदा है। तो इसलिए मुझे उम्मीद है अब आपको समझ में आया कि मैं क्या कहना चाहता हूँ एग्जैक्टली। तो यहाँ पर हम क्या मानेंगे, over time. Clear? तो समझ में आया ये एग्जांपल, तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं, बस इतना ही मुझे आपको समझाना था। और जहां पर इसे हम क्या कहते हैं पता है, इसे राइट टू एक्सेस कहते हैं, मतलब जहां पर परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाइड होता है ओवर टाइम। तो मतलब देखिए यहाँ पर क्या होगा, जो एंटिटी है उसे परफॉर्म करते रहना, उसे काम करते रहना, और वो उसका एक्सेस दे रहा है। यहाँ पर वो एक्सेस दे रहा है, यूज नहीं माना जाएगा, राइट टू यूज नहीं है, वो एक्सेस दे रहा है, वो अपना जो भी उसका यहाँ पर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट है उसका एक्सेस दे रहा है, क्योंकि पोगो अपने आप अपना शो को पॉपुलर करेगा एंड वो उसका एक्सेस दे रहा है कि जहां पर कस्टमर उनका जो इमेज वगैरह है उसका यूज करके वो पैसा कमाए। तो डेफिनेट सी बात है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो क्वेश्चन है, तीन चार क्वेश्चन है, वो सारे क्वेश्चन अभी हम फटाफट से डिस्कस कर लेंगे। एक बार रुक जाइए, ये रहा टोटल थ्री टू फोर क्वेश्चन है, सिक्सटी नाइन से, हाँ सिक्सटी नाइन से स्टार्ट है। हाँ चलिए सिक्सटी नाइन क्वेश्चन ही पहले करा देता हूँ यहाँ पर मैं। देखिए, an entity a music record label licenses to a customer in 1975 recording, ninety, उन्नीस सौ पचहत्तर का रिकॉर्डिंग दे रहा है वो, of a classical symphony by noted orchestra. The customer, a consumer products company, has the right to use the recorded symphony in all commercials including television, radio and online advertisement for two years in country है। यानी इसके पास हक है, अधिकार है कि वो टू इयर्स तक टेलीविजन शो, कमर्शियल वगैरह सब जगह पे ये रिकॉर्डिंग चलाएगा, नाइनटीन सेवेंटी फाइव का recording. In exchange for providing the licence, entity receive करेगा consideration of fifty thousand per month. The contract does not include any other goods or services to be provided by the entity. The contract is non-cancelable. बताइए रेवेन्यू कैसे रिकॉग्नाइज होगा, over a period of time होगा कि at a point in time होगा? तो आप यहाँ पर मुझे बताइए, ये तो नाइनटीन सेवेंटी फाइव की पुरानी रिकॉर्डिंग है, क्या यहाँ पर जो कस्टमर है, कस्टमर एक्सपेक्ट कर रहा है कि यहाँ पर जो रिकॉर्डिंग है उस पर, अ, वो परफॉर्म करेगा, आगे उसका वैल्यू एनहांस करेगा तो उससे फायदा होगा। जैसे मैंने छोटा भीम का एग्जाम्पल लिया था, वहां पर पोगो चैनल को उससे पॉपुलराइज करते ही रहना है, इसलिए हमने माना कि वो परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई होगा over a period of time. पर यहाँ पर तो हमें साफ पता चला ये पुराना रिकॉर्डिंग है, यानी एक बार मान लीजिए मैं एंटिटी हूं, मैंने एक बार आपको रिकॉर्डिंग थमा दिया, बस बात खत्म, मेरी जिम्मेदारी खत्म। अब दो साल तक आप उस रिकॉर्डिंग का जो करना करिए, मुझे कोई मतलब नहीं है, और आप मुझसे कोई उम्मीद भी नहीं लगा रहे हो कि मैं यहाँ पर कुछ ऐसा करूंगा जिससे रिकॉर्डिंग का कुछ एनहांस होने वाला, कुछ नहीं होने वाला, वो पुराना रिकॉर्डिंग है वो, तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला यहाँ पर। तो इसलिए हम यहाँ पर कहेंगे कि यहाँ पर जो रेवेन्यू रिकॉग्नाइज होगा वो कब होगा, At a point in time होगा, at a point in time, क्योंकि यहाँ पर कोई फ्यूचर हमारा ऑब्लिगेशन नहीं है, फ्यूचर परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन नहीं है। वंस मैंने आपको राइट दे दिया मतलब मेरा काम खत्म, तो मेरा परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई हो गया, क्योंकि आगे जाके मेरे से कोई एक्सपेक्ट नहीं करो कि मैं पॉपुलराइज करूंगा इस रिकॉर्डिंग वगैरह को, ये सब कुछ नहीं है, क्योंकि पुराने रिकॉर्डिंग है, है ना। जैसे मैंने आपको कपिल देव सचिन तेंदुलकर का एग्जाम्पल लिया था, वैसे ही पुराने रिकॉर्डिंग है, तो इसलिए हम यहाँ पर रेवेन्यू रिकॉग्नाइज करेंगे at a point in time. यानी जैसे ही मैंने आपको सारा राइट वगैरह दिया, मेरा परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई हो गया, मैं रेवेन्यू दिखा सकता हूँ। चलिए सिंपल क्वेश्चन था, हमने अच्छी तरीके से कर लिया। 70 कराऊंगा, पर 70 कराने से पहले मैं चाहता हूं आपके साथ मैं डिस्कस करूं, 70 कर लूं क्या? चलिए 70 71 से अच्छा क्वेश्चन है 72, जो कि पूरा लाइसेंस से रिलेटेड है, मजा आएगा आपको यहाँ पर। चलिए 72 पहले डिस्कस करते हैं। Sports team D enters into a 3 year agreement to license its team name. तो एक स्पोर्ट्स टीम है, मान लीजिए मुंबई इंडियंस ही है, ये आपको ऐसे याद नहीं रहेगा, आप मान लीजिए मुंबई इंडियंस की टीम है, इन्होंने क्या किया है, 3 साल का एग्रीमेंट किया कि ये अपना टीम का नाम का लाइसेंस देंगे और लोगो देंगे। यहाँ पर टीम का नाम यूज कर सकता है, एक अपैरल मेकर है जो कि क्या करेगा, टीम का नाम और लोगो यूज कर सकता है। The licence permits M to use the team name and logo on its product, यानी अपने प्रोडक्ट में वो टीम का नाम और लोगो यूज कर सकता है, including display products and in and in its advertising और मार्केटिंग मटेरियल्स पे। Determine the nature of licence in the above case. तो यहाँ पर आप देखिए एक स्पोर्ट्स टीम है, उसने 3 साल का लाइसेंस दिया है, तो आप मेरी बात समझिए, ये जो अपैरल मेकर एम है, क्या ये एम एम उम्मीद नहीं लगाएगा कि स्पोर्ट्स टीम जो डी है यानी मुंबई इंडियंस जो है वो परफॉर्म करता रहे? वो 3 साल का कॉन्ट्रैक्ट किया तो 3 साल तक वो उम्मीद लगा के बैठा है कि 3 साल तक ये अच्छा क्रिकेट खेलेंगे, अपना नाम बढ़ाएंगे, अपना ब्रांड वैल्यू बढ़ाएंगे, तो इससे क्या होगा, मुंबई इंडियंस का, अ, फैन फॉलोइंग बढ़ेगा, और जब मुंबई, मुंबई इंडियंस का फैन फॉलोइंग बढ़ेगा तो ऐसा सिचुएशन में अपैरल मेकर का फायदा होगा। तो यहाँ पर परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन स्पोर्ट्स टीम का तब सेटिस्फाई नहीं होगा जब उसने लाइसेंस पकड़ा दिया, नहीं, पूरा 3 साल तक उसे परफॉर्म करना है, है ना, पूरा 3 साल तक उसे परफॉर्म करना है, तब परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई होगा। तो इसलिए हम कहेंगे कि यहाँ पर परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई होगा ओवर टाइम, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ लाइसेंस देने से जिम्मेदारी खत्म नहीं होने वाली है। चलिए point number 1 clear. Point number 2, modifying above facts, यानी पॉइंट नंबर 2 में बोला गया अबोव फैक्ट्स को थोड़ा सा मॉडिफाई कर देते हैं। Sports team D has not played games in many years, कि पिछ-, पिछले कई सालों से स्पोर्ट्स टीम ने गेम ही नहीं खेला। And the licensor is brand collector B and an entity that acquires IP such as old team और brand names and logos from defunct entities और those in financial distress. B's business model is to license the IP and intellectual property or obtain settlements from entities that use the IP without permission, without undertaking any ongoing activities to promote or support the IP. In intellectual property को कोई, कोई promote वगैरह नहीं किया जा रहा, उस पर कोई ongoing activity नहीं हो रहा है। तो इससे क्या पता नहीं चल रहा है कि ये स्पोर्ट्स टीम ने कित-, पिछले कई सालों से मैच ही नहीं खेला। जैसे मैंने सचिन तेंदुलकर का एग्जाम्पल लिया, उसने पिछले कई सालों से मैच ही नहीं खेला है, तो यहाँ पर अब जो कस्टमर भी है वो अगर स्पोर्ट्स टीम का नाम भी यूज कर रहा है तो वो कोई एक्सपेक्टेशन नहीं लगा के रखा हुआ है कि स्पोर्ट्स टीम अचानक से मैच खेलने को आ जाएगा, मैच खेलेगा और अपना नाम बढ़ा देगा और हमारा फायदा होगा। नहीं, ये सारी पुरानी टीम है, ये बंद हो गई मान लीजिए, पर यहाँ पर इससे थोड़ा बहुत जो फायदा मिल रहा है वही फायदा यानी यहाँ पर लिया जाएगा। यानी यहाँ पर कस्टमर जो वो फ्यूचर के लिए कोई उम्मीद लगा के नहीं बैठा हुआ है थ्री इयर्स के लिए कि यहाँ पर स्पोर्ट्स टीम परफॉर्म करेगा। तो इसलिए यहाँ पर वन स्पोर्ट्स टीम जो है उसका लाइसेंस कस्टमर को मिल गया, बस बात खत्म। वहां पर ही परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई हो गया, क्योंकि यहाँ पर आगे कोई परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन नहीं है, है ना, आगे कोई परफॉर्मेंस नहीं करना। वो अगर ये ये टीम अगर कंटिन्यूअस खेलती रहती खेलती रहती तो बात अलग है, तो हम कहते हैं उन्हें परफॉर्म करना पड़ेगा, उनके कैरेक्टरिस्टिक्स पर डिपेंड करेगा। पर यहाँ पर कोई डिपेंडेंसी नहीं है, तो यहाँ पर हम क्या कहेंगे, परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई होगा at a point in time, है ना। जब मतलब जब हम जब उनको लाइसेंस वगैरह सब कुछ दे दिया जाएगा तब भी परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन मान लिया जाएगा कि सेटिस्फाई हो गया, यानी राइट टू यूज उनको दे दिया हमने, तो परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई हो गया। तो उम्मीद है अब समझ में आया। वो सचिन तेंदुलकर और विराट कोहली बस दिमाग में रख लो, बस आपका काम बन जाएगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात यहाँ पर फिर आपको आने वाली नहीं है। आगे देखते हैं illustration 71। Film studio C grants a licence to customer D to show a completed film. Completed film दिखाने के लिए ग्रांट किया है, completed film. C plans to undertake significant marketing activities that it expects will affect box or box office receipts for the film. The marketing activities will not change the functionality of the film, but they could affect its value. तो देखिए ना, इसका फिल्म का फंक्शनलिटी नहीं बदलने वाला, मैं आपको बता रहा हूँ, ये फिल्म ऑलरेडी बन चुका है, ये फिल्म ऑलरेडी बन चुका है और ये फिल्म का हमें कॉन्ट्रैक्ट मिल गया। अब आगे जाके थोड़ा ना फिल्म में बदलाव होगा। जैसे मैंने विराट कोहली का अगर मैंने लाइसेंस लिया, विराट कोहली का नाम यूज करूंगा, तो विराट कोहली का अगर मैं फिल्म के हिसाब से सोचूं तो उसका फिल्म चलते रहेगा तीन साल तक, वो तीन साल तक क्रिकेट खेलते रहेगा, वो रुकने वाला नहीं है। तो उसके तीन साल के परफॉर्मेंस पर डिपेंड करेगा जो भी है, हाँ या ना। पर एक फिल्म जो है वो तो ऑलरेडी बन चुका है, अगर फिल्म बन चुका है, फिल्म अच्छा है तो फिल्म चलेगा, फिल्म खराब है तो फिल्म नहीं चलेगा। यानी यहाँ पर जैसे ही कंप्लीटेड फिल्म है, ये देखिए ये इनकम्प्लीटेड फिल्म नहीं है, ये कंप्लीटेड फिल्म है। तो अगर एक कंप्लीटेड फिल्म मैंने आपको दे दिया तो मेरा तो परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई हो गया। अब आगे मुझे क्या करना, कुछ नहीं करना मुझे। अगर मैं इनकम्प्लीटेड फिल्म देता तो बात भी अलग है, पर मैंने तो आपको कंप्लीटेड फिल्म दिया ना यहाँ पर, तो आगे जाके यहाँ पर मेरा कोई फर्दर परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन नहीं है। आप मेरे से कोई और एक्सपेक्ट नहीं करो कि मैं फिल्म को बदल दूंगा, मैंने तो फिल्म दे दी आपको कंप्लीटेड, अब थोड़े ना आप एक्सपेक्ट करोगे कि मैं फिल्म को बदल दूंगा। यहाँ पर फिल्म अच्छी होगी आपकी चलेगी, नहीं अच्छी होगी नहीं चलेगी। तो इसलिए यहाँ पर आप समझिए कि यहाँ पर जो फिल्म का फंक्शनलिटी है ना, जो फिल्म का फिल्म का फंक्शनलिटी है, ये बदलने वाला नहीं है। तो इसलिए यहाँ पर हम क्या कहेंगे, परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई तब हो जाएगा जब फिल्म से रिलेटेड लाइसेंस वगैरह सब कुछ दे दिया, तभी परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई हो गया, आगे का कोई जिम्मेदारी नहीं है। क्योंकि अब ये जो है ये आपका आ, हमने कितने सालों के लिए दिया है ऐसा कुछ बोला नहीं है, चलिए जितने टाइम पीरियड के लिए दिया उतना आपका हो चुका। यानी जैसे मैंने लाइसेंस दिया वैसे मेरा परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई हुआ, और यहाँ पर मैं मानूंगा परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई हो रहा है at a point in time.
बस वही लॉजिक से आप समझिए, आपको क्लियर हो जाएगा। तो चलिए इलस्ट्रेशन 71 भी हमने क्लियर किया। अब बस एक ही क्वेश्चन बचा हुआ लास्ट इलस्ट्रेशन 70, इसे खत्म करेंगे, बस बात खत्म। स्टार्ट करते हैं। Software company X licenses its software application to customer Y, यानी कंपनी एक्स है उसने अपना सॉफ्टवेयर का एप्लीकेशन लाइसेंस पे दिया कस्टमर वाई को। Under the agreement X will provide updates और अपग्रेड्स, एक्स अपडेट और अपग्रेड भी प्रोवाइड करेगा on a when and if available basis, जब अवेलेबल होगा तो देगा। Y can choose whether to install them, यानी यहाँ पर वाई की मर्जी है, वो उसे इंस्टॉल करे नहीं करे, अपडेट अपग्रेड को वाई की मर्जी है, पर एक्स देगा जब अवेलेबल होगा, कोई गारंटी नहीं ले रहा है कि देगा। Y expects that X will undertake no other activities that will change the functionality of the software. तो यहाँ पर देखिए कस्टमर जो है ना वो कोई उम्मीद नहीं रख रहा है, कस्टमर एक्स से कोई उम्मीद नहीं रख रहा है कि वो सॉफ्टवेयर का फंक्शनलिटी को बदलेगा। तो जैसे मैंने कहा कि कस्टमर विराट कोहली से उम्मीद रखता है तो वो परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई होगा over time. Customer Sachin Tendulkar से कोई उम्मीद नहीं रखता है तो परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई होगा at a point in time. वैसे यहाँ पर देखिए वाई लिमिटेड जो है ना वो एक्सपेक्ट करे कि कोई ऐसा एक्टिविटी नहीं होगा जो सॉफ्टवेयर का फंक्शनलिटी को बदलेगा, यानी सॉफ्टवेयर मैंने आपको दे दिया, बस परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई हो गया। अब आगे सॉफ्टवेयर का चेंजेस से रिलेटेड कोई आप मुझसे उम्मीद नहीं रख रहे हो यहाँ पर। हाँ, अगर आप ऐसा उम्मीद रखते हैं कि मैं सॉफ्टवेयर को बदलते रहूँगा बदलते रहूँगा, उसका फंक्शनलिटी चेंज होते रहेगा, आपको मेरे से उम्मीद है, तो ऐसा सिचुएशन में फिर भी हम कहते हैं कि परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई हो सकता है ओवर टाइम। पर यहाँ पर जब कभी भी कहना कि इसका फंक्शनलिटी चेंज नहीं होने वाला, कोई उम्मीद नहीं है कस्टमर को, तो डेट मीन्स हमारा परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई होगा at a point in time. हालाँकि प्योर थ्योरी है, तो यहाँ पर बस मैंने कोशिश की अपना बेस्ट की मैं आपको समझा सकूँ सारा क्वेश्चन, चारों क्वेश्चन हमने यहाँ पर कर लिया। और ऑब्वियसली बात ये अपग्रेड और अपडेट है, जैसे कि इन्होंने क्या भी दिया होगा तब दिया जाएगा, और वाई की मर्जी वो इंस्टॉल करेगा कि नहीं करेगा। तो ऑब्वियसली बात है सॉफ्टवेयर एक सेपरेट परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन हुआ जैसे हमने स्टेप टू मॉडल में पढ़ा था, और अपडेट और अपग्रेड सेपरेट परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन हुआ। तो यहाँ पर हमने अब सॉफ्टवेयर एक जबकि एक सेपरेट, सेपरेट परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन है, तो सॉफ्टवेयर के केस में हम ये जानना चाह रहे थे कि इसका कंट्रोल ट्रांसफर कैसे होगा, over a period of time होगा कि at a point in time होगा। तो हमने कहा कि नहीं, सॉफ्टवेयर का इसका परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई होगा at a point in time, क्योंकि यहाँ पर कस्टमर को कोई उम्मीद नहीं है कि सॉफ्टवेयर का फंक्शनलिटी कुछ बदलेगा, उसे कोई उम्मीद नहीं यहाँ पर। यहाँ पर हमने बहुत सारे क्वेश्चन किया, हमने जैसे छोटा भीम का किया, तो छोटा भीम में हमने देखा था कि हाँ उसका फंक्शनलिटी बदल सकता है, क्योंकि तीन सालों में पोगो को क्या करना पड़ेगा, उसको मार्केटिंग करना पड़ेगा, है ना, पॉपुलर करना पड़ेगा, सो को बहुत सारा जिम्मेदारी है। विराट कोहली का मैंने एग्जांपल लिया था, या तो स्पोर्ट्स टीम डी का जो हमने क्वेश्चन किया था अभी नीचे, स्पोर्ट्स टीम जो डी है, स्पोर्ट्स टीम डी में भी उसे क्रिकेट बराबर खेलते रहना पड़ेगा तीन साल, तो उसका फंक्शनलिटी बदलते रहेगा, तो कस्टमर को फायदा होते रहेगा। तो जहाँ पर आपको दिख रहा है कि फंक्शनलिटी नहीं बदलेगा फ्यूचर में, कस्टमर को एक्सपेक्ट नहीं कर रहा है, तो मतलब परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई हो रहा है at a point in time.
अदरवाइज माना जाएगा कि परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन सेटिस्फाई होगा over a period of time. तो चलिए उम्मीद है आपने समझा ये क्वेश्चन, और ये सारा क्वेश्चन हमने जो इससे रिलेटेड अमेंडेड क्वेश्चन थे वो सारे क्वेश्चन हमने कर लिए। तो यहाँ पर जो बेसिकली रिविजनरी वीडियो के जो क्वेश्चन है वहाँ पर सारे अमेंडमेंट क्वेश्चन हमने अच्छे से डिस्कस कर ही लिए यहाँ पर, है ना। और साथ ही साथ आपके जो बाकी मैंने आपको जैसे कहा था कि जो लेक्चर नंबर फाइव, लेक्चर नंबर सिक्स वो भी आप देख लीजिएगा, वहाँ पर से क्वेश्चंस कर लीजिएगा। सिर्फ आप एक एक घंटे का वीडियो है, ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं है, तो उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, तो वहाँ से आप देख लीजिएगा। चलो ठीक है, बाकी खत्म हो चुका हमारा। सो ind as 115 हमने ओवरऑल कंप्लीट कर लिया।